ऐसे में डॉक्टर दीपाली, यहाँ मैं ये भी समझना चाहूँगी कि चूँकि हम बहुत सारी बीमारियों की बात कर रहे हैं, ऐसे में ये भी बहुत ज़रूरी हो जाता है कि छोटे बच्चों में किस तरीके की एलर्जी होती है और ऐसे में जो आप जिस तरीके का सिचुएशन देख रही हैं, तो आप कितना मानती हैं कि इस पर आ, सरकार को और ज़्यादा प्रोएक्टिव होने की ज़रूरत है, लोगों को एक्टिव होने की ज़रूरत है और किस तरीके से एक्टिव होने की ज़रूरत है, इसके बारे में बताइए।
जी बिल्कुल, इस वक्त जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ है वो हमें पर्सनल लेवल पे अपना हाइजीन बढ़ाना है। जैसे हमने कहा नाखूनों को छोटा रखें, सुबह शाम नहाएं, नहाने का पानी ऑफ कोर्स जितना क्लीन हो पाए, और अगर बॉइलिंग वाटर करके उसको नॉर्मल करके आप उससे नहाएं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। पीने का पानी, अगर बाई चांस खाने का कोई आइटम है जिस पे थोड़ा सा भी बारिश का पानी या फ्लड पानी आ गया है तो प्लीज़ उसको फेंक दीजिए, उसको उस पर लालच ना करें।
हम्म।
बहुत ज़रूरी है कि सरकार को इस वक्त काफ़ी चीज़ें करनी चाहिए। लार्विसाइडल जो स्प्रेज ऑन कॉम्पोजिशंस होती हैं टर्पेंटाइन वगैरह की, उसको डालना चाहिए इस वक्त पानी में, ताकि आगे कुछ महीनों के लिए हम बच जाएं पैरासिटिक इन्फेक्शन से, इन्फेस्टेशन से। मेनिंजाइटिस जैसी चीज़ें बच्चों में देखी जाती हैं, पहले भी देखी गई हैं फ्लड्स के बाद, और ये काफ़ी ज़्यादा अनहोनी फ्लड है जिसके अंदर गंदा पानी भी आ, मिक्स हुआ है, जो हमने पढ़ा है, आ, जो दिल्ली में इस वक्त चल रहा है। तो इसीलिए बहुत ज़रूरी है कि हमें इन चीज़ों को माइंड में रखें। स्टैगनेंट वाटर हो या रनिंग वाटर हो, उसको क्लोरीनेट करें या यूवी ट्रीट करें, या एटलीस्ट जो मार्केट में जो ठेले वाले हैं, जो उनकी भी अभी दुकानें हैं, उनको इस वक्त बहुत ज़रूरी है बंद करें। लोग गोलगप्पे और इस तरह की वाटर बॉर्न इन्फेस्टेशंस को ना फैलाएं। अपना पर्सनल हाइजीन बहुत अच्छा रखें, ये बहुत ज़रूरी है। सरकार को जो पानी के अंदर घूम रहा है, जो मलबा है, उसको निकलवा देना चाहिए, वरना उसके अंदर भी फिर आगे बैक्टीरियल इन्फेक्शंस के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाएंगे। और मस्कीटो का सरकार हर साल करती है, तो उसको थोड़ा जल्दी करें ताकि हम लोग डेंगू कम देखें इस साल, वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
हम्म। बिल्कुल, और ये बहुत ज़रूरी है इस वक्त यह कदम उठाने, क्योंकि अगर आपदा और ज़्यादा ख़राब स्थिति में ना चली जाए, उसको लेकर के सरकार और ख़ुद जनता अगर एक्टिव रहती है तो ऐसे हालात पर बहुत आसानी से काबू पाया जाता है। और जैसे हमारे एक्सपर्ट्स लगातार कह भी रहे हैं कि किस तरीके के एक्शन लेने की ज़रूरत है और क्या-क्या आप जो है खुद घर पर रहकर भी चीज़ें को समझ सकते हैं और कैसे जो है इलाज कर सकते हैं। खुद तो आप इलाज नहीं कर सकते, लेकिन जो टिप्स हैं, आयुर्वेदिक टिप्स है या फिर जिस तरीके से हमारे जो मेडिसिन विभाग के डॉक्टर्स हैं वो आपको टिप्स दे रहे हैं, उसको फॉलो करिए तो जाहिर तौर पे ऐसी गंभीर बीमारियां आपके आसपास जो है वो फटके नहीं। आप तमाम जो डॉक्टर्स हमारे साथ जुड़े उनके लिए मैं जो है बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ, क्योंकि आपके माध्यम से जो हमारे News24 के दर्शक हैं वो जागरूक हो रहे हैं और कहीं ना कहीं उनको फ़ायदा मिल रहा है। जाहिर तौर पर इस वक्त जो परिस्थितियाँ दिखाई पड़ रही हैं वो ख़राब हैं, लेकिन और ज़्यादा ख़राब ना हो, इसीलिए News24 लगातार कोशिश कर रहा है डॉक्टरों के पैनल के साथ कि आप तक सही और सटीक जानकारी पहुंचे। हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और हम यही उम्मीद करते हैं कि अगले रविवार नए टॉपिक के साथ फिर से आपसे जुड़ेंगे। तब तक के लिए देखते रहिए News24.